हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूँगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊँगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ का वीडियो बनवाना चाहते हैं या फोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो उस WhatsApp नंबर पर मैसेज सेंड कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप बना रही है जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और हम अगर इनकी फिंगर्स की बात करें तो हमारे पास यहाँ पर कुछ और भी फोटोग्राफ्स हैं इनके हैंड की। तो चलिए आपको फिंगर्स की सेटिंग्स दिखाता हूं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फिंगर्स पर काफी सारी सीधी खड़ी रेखाएं मौजूद हैं। ऐसी रेखाओं का होना सभी फैलेंजेस के ऊपर होना इंडिकेट करता है कि नेटिव बहुत ही मिलनसार नेचर का रहेगा और दूसरों के साथ बहुत ही तहजीब से अच्छे से पेश आने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की होती है। अगर हम लंबाई की बात करें इनकी फिंगर्स की तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर, यह जो अनामिका उंगली होती है इसको सूर्य फिंगर कहते हैं, शनि फिंगर के बिल्कुल इक्वल नजर आ रही है। यह शनि फिंगर है जो इन दोनों की लंबाई है वो लगभग एक समान नजर आ रही है। ऐसी लेंथ में सूर्य फिंगर का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिव एंड आर्टिस्टिक क्वालिटीज रहेंगी। सूर्य फिंगर दोस्तों नॉर्मली शॉर्ट होती है, शनि फिंगर के बिल्कुल इक्वल नहीं होती, लेकिन अगर कुछ केसेस में ये फिंगर बिल्कुल इक्वल आ जाती है तो ऐसे व्यक्ति जो होते हैं काफी एडवेंचरस होते हैं, रिस्क टेकर होते हैं, लाइफ में डिसीजंस लेते समय जल्दबाजी दिखा सकते हैं और अपनी इसी जल्दबाज नेचर की वजह से इन्हें लाइफ में कई बार लॉस का सामना भी करना पड़ता है। इवन अपने धन की इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी ऐसे व्यक्ति जिनकी सूर्य फिंगर बहुत लंबी हो रिस्क ले बैठते हैं, अपने धन को ऐसी जगहों पर इन्वेस्ट कर बैठते हैं जहां पर लॉस के चांसेस भी इक्वल हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं या म्यूचुअल फंड्स हैं। ऐसी जगहों पर अपने धन को लगाने की टेंडेंसी इन लोगों के बीच में ज्यादा हो सकती है। और अगर हम बात करें इनकी शनि फिंगर की तो शनि फिंगर काफी अच्छी लेंथ में है, बिल्कुल स्ट्रेट शनि फिंगर, जिसकी वजह से हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर रहेगी, मेहनती यह काफी नजर आ रहे हैं यहाँ पर इनकी शनि फिंगर से। और अगर हम बात करें इनकी इंडेक्स फिंगर की, इंडेक्स फिंगर यहाँ पर मीडियम लेंथ में है, बहुत ज्यादा लंबाई में नहीं है, लेकिन बिल्कुल स्ट्रेट और थिक नजर आ रही है, जिसकी वजह से जो नेचर रहती है व्यक्ति की स्पिरिचुअल रहती है। धर्म कर्म के काम करने वाले, दूसरों की हेल्प करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। ऐसे नेटिव काफ़ी नॉलेजेबल होते हैं जिनकी इंडेक्स फिंगर बिल्कुल स्ट्रॉन्ग एंड स्ट्रेट हो। और अब बात करते हैं इनकी सबसे छोटी उंगली की, जिसे मरकरी फिंगर कहते हैं। काफ़ी अच्छी लेंथ में मरकरी फिंगर, सूर्य फिंगर का जो टॉप फैलेंज है उसकी लंबाई को भी क्रॉस करती हुई काफ़ी अच्छे बिज़नेस एक्यूमेन को दर्शाती है। ऐसे व्यक्ति जिनकी सबसे छोटी उंगली लंबाई में सूर्य फिंगर का टॉप फैलेंज क्रॉस कर जाए, काफ़ी अच्छे तरह से कम्युनिकेट कर पाते हैं। कैलकुलेशंस की कैपेबिलिटी इनकी काफ़ी स्ट्रांग रहती है। तो इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना व्यक्ति को काफ़ी लाभ देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो दोस्तों अगर मैं यहाँ पर एक लाइन ड्रॉ करता हूँ तो कुछ इस तरह की एक रेखा बन रही है जिसमें आप देख सकते हैं इनके माउंट्स में जो इनका मरकरी माउंट है थोड़ा सा लो सेट हो रहा है, जबकि इनकी मरकरी फिंगर की लंबाई अच्छी है जिस वजह से कोई ज्यादा दिक्कत नहीं रहेगी। और सबसे ज्यादा हाई सेट जो माउंट है इनका वो यह है गुरु माउंट है। और बाकी के माउंट्स की अगर पोजीशन को देखा जाए तो यहाँ पर नॉर्मल पोजीशन में नजर आ रहे हैं सूर्य और शनि माउंट। चलिए थोड़ा क्लोजअप में दिखाना चाहूँगा आपको कुछ चिन्ह, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे इनकी सभी मेजर लाइंस की भी। तो सबसे पहली चीज यहाँ पर गुरु वलय की फॉर्मेशन हो रही है इनके गुरु माउंट के ऊपर। यहाँ से आपको एक हल्की सी लाइन नजर आएगी कुछ इस तरह की, जो यहाँ पर पूरी तरह से कंप्लीट नहीं है। अगर यहाँ पर भी यह रेखा मौजूद थी जहाँ पर हमें ये नजर नहीं आ रही तो ये बहुत ज्यादा स्ट्रांग हो जाता गुरु वलय यानी रिंग ऑफ सोलोमन। यहाँ तक अगर यह किसी व्यक्ति के हाथ में पूरी तरह से इस तरह से गुरु वलय बन जाए तो ऐसे व्यक्ति बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल माइंडेड हो, हो सकते हैं और ऐसे व्यक्ति के भीतर वैराग्य की भावना ज्यादा होती है जिनके हाथ पर यह कंप्लीट बन जाए। यहाँ पर यह अनकंप्लीट है लेकिन इसका प्रभाव रहेगा। गुरु वलय हाथ में होने से नेटिव 40 के आसपास की एज के बाद काफी ज्यादा धर्म कर्म के काम करने लगता है, सोशल वर्क जैसे कामों में रुचि लेने लगता है और फैमिली से थोड़ी सी डिस्टेंस बन सकती है ऐसे व्यक्ति की, क्योंकि यहाँ पर यह व्यक्ति को स्पिरिचुअल फील्ड की तरफ काफी ज्यादा अट्रैक्ट करता है। अगर ऐसा चिन्ह हाथ पे बन रहा हो तो यहाँ पर यह अधूरा है, इस वजह से बहुत ज्यादा स्ट्रांग प्रभाव नहीं रहेंगे, लेकिन कुछ हद तक ऐसी चीजों की रुचि व्यक्ति के भीतर हो सकती है। और इसी तरह का एक और चिन्ह अब देख सकते हैं, आपको यहाँ पर एक बारीक लाइन नजर आएगी कुछ इस तरह से, और एक इसका दूसरा पोर्शन आपको इस साइड पे नजर आएगा। यह जो एक अधूरा सा चिन्ह बन रहा है जिसको हम पार्शियल गर्डल ऑफ वीनस कहते हैं। कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस इस तरह से होता है। अगर यह रेखा इस तरह से एक बिल्कुल अर्ध चंद्रमा की आकृति बना दे तो इसको कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस कहते हैं। यहाँ पर यह कंप्लीट नहीं है दोस्तों, अधूरा है। कंप्लीट गर्डल ऑफ वीनस हो तो नेटिव आर्टिस्टिक हो सकता है, एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री की तरफ झुकाव ज्यादा हो सकता है, लेकिन यहाँ पर यह अधूरा होने की वजह से कुछ रुचि इनकी आर्ट में रह सकती है। एंटीसेक्स के प्रति अट्रैक्शन थोड़ी ज्यादा हो सकती है। यहाँ पर गर्डल ऑफ वीनस है।
और थोड़ी मूडी टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रहने की संभावनाएँ रहती हैं। इस तरह का अधूरा गर्डल ऑफ़ वीनस अगर हाथ में बन रहा हो। चलिए आगे बढ़ते हैं, चेक करते हैं इनके बाकी के माउंट्स को। यह इनके हाथ की दूसरी फोटोग्राफ है जिसमें इनकी रेखाएँ और ज़्यादा क्लियर नज़र आ रही हैं और माउंट्स और इवन के लाइफ लाइन कंप्लीट नज़र आ रही है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो गर्डल ऑफ़ वीनस और गुरु वाला है, हमें उस फोटोग्राफ में बहुत क्लियर नज़र आता है। यहाँ पर वो थोड़ा सा कम नज़र आ रहा है क्योंकि यह जो पिक्चर है दूसरे एंगल से ली गई है। लेकिन यहाँ पर इनके शनि माउंट की अगर हम बात करें, इनका जो गुरु माउंट है उसके बारे में तो ऑलरेडी बता चुका हूँ, काफ़ी स्ट्रांग है। स्पिरिचुअलिटी के लेवल को बढ़ाता है ऐसा माउंट, नॉलेज को बढ़ाता है, नॉलेजेबल ऐसे व्यक्ति होते हैं। यह जो शनि माउंट है अंदर की तरफ़ दब रहा है, जिस वजह से लाइफ में हार्ड वर्क बढ़ जाता है। लेकिन यहाँ पर इनके हाथ में शनि रेखा मौजूद है, इस वजह से काफ़ी कंफर्ट भी रहेंगे। आपको थोड़ा क्लोजअप में दिखा रहा हूँ इनकी शनि रेखा को। अगर हम इस रेखा को ड्रॉ करते हैं तो आपको नज़र आएगा कि लाइफ लाइन से ही यह रेखा शुरू हो रही है। यहाँ से यह रेखा शुरू होकर कुछ इस तरह से, उसके बाद यहाँ से यह रेखा थोड़ा सा रुख चेंज कर रही है। लेकिन एक अच्छी चीज़ है कि यह रेखा कंप्लीट शनि माउंट तक पहुँच रही है। इसके बाद भी आपको यहाँ पर एक बारीक लाइन नज़र आएगी। थोड़ी ओवरलैपिंग्स हो रही है, थोड़ी सी ब्रेक्स आ रही हैं इस रेखा के बीच में। इस तरह की ओवरलैपिंग अगर इस रेखा के बीच में हो तो यह इंडिकेट करती है कि नेटिव को थोड़े अप्स एंड डाउन्स का भी सामना करना पड़ेगा करियर के मामले में। यहाँ पर 36 के आसपास की एज में एक हमें ब्रेक नज़र आ रही है, जिस वजह से 36 के आसपास की एज में चलकर कुछ चेंजेस कर सकते हैं अपने प्रोफेशन को लेकर। और अगर देखा जाए तो यहाँ पर इस रेखा का मौजूद होना इंडिकेट करता है कि नेटिव लेटर एज में भी काफ़ी अच्छी इनकम जनरेट करता रहेगा। अब बात करते हैं सूर्य माउंट की। सूर्य माउंट का एरिया फ्लैट है, बहुत ज़्यादा उभरा हुआ नहीं है, इसकी वजह से बहुत ज़्यादा नेम एंड फेम की उम्मीद नहीं की जा सकती। कुछ हल्की रेखाएँ इनके सूर्य माउंट के ऊपर इस तरह की मौजूद होने से मल्टीटास्किंग टाइप की पर्सनैलिटी होगी व्यक्ति की और आर्टिस्टिक क्वालिटीज काफ़ी अच्छी रहेंगी। अब बात करते हैं इनके मरकरी की। मरकरी माउंट यहाँ से लो सेट हो रहा है, थोड़ी शाई नेचर इनको देगा, लेकिन ओवरऑल अगर इस माउंट को देखा जाए तो कोई भी यहाँ पर कमी नज़र नहीं आ रही, थोड़ा सा लो सेट होने के सिवाय। और इनकी मरकरी फिंगर अच्छी होने की वजह से कम्युनिकेशन स्किल्स बेहतर हो जाएँगे। शाई नेचर होने के बावजूद भी काफ़ी अच्छी तरह से यह कम्युनिकेट कर पाएँगे, क्योंकि इनका जो गुरु माउंट है वो काफ़ी अच्छा है। गुरु माउंट काफ़ी उभरा हुआ है और हाई सेट है। गुरु माउंट के ऊपर इस तरह की अपवर्ड जाने वाली रेखाएँ मौजूद हैं। ऐसी रेखाओं को हम प्रोग्रेस लाइंस कहते हैं। ऐसी प्रोग्रेस लाइंस अगर किसी व्यक्ति के हाथ में होती है तो ऐसा व्यक्ति लाइफ में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब होता है। अब बात करते हैं इनकी लाइन ऑफ़ हार्ट की। हार्ट की लाइन को अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छे कर्व में नज़र आ रही है। ऊपर की तरफ़ यह लाइन थोड़ा सा मुड़ती हुई, उसके साथ साथ गर्डल ऑफ़ वीनस की यह जो पार्शियल एक लाइन नज़र आ रही है, इसकी वजह से थोड़ी सी ओवर इमोशनल पर्सनैलिटी रह सकती है इनकी। लेकिन हार्ट की लाइन में यहाँ पर कोई भी मेजर इशू नज़र नहीं आ रहा। थोड़ी सी इमोशनल टाइप की नेचर रहने की जो संभावना है वो ज़्यादा है। और अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ़ माइंड की, माइंड की लाइन यहाँ पर थोड़ा सा हट के चल रही है। आप देख सकते हैं यह जो रेखा है यह इनकी लाइफ लाइन है और जो माइंड की लाइन है यहाँ से कुछ इस तरह से अलग होती नज़र आ रही है। यहाँ तक तो ये दोनों रेखाएँ एक ही में मर्ज हैं, जैसे हम कह सकते हैं कि दोनों की जो बिगिनिंग है वो इकट्ठे हो रही है, लेकिन आगे चलकर छोटी एज से ही यह रेखा अपना रुख चेंज कर रही है, बिल्कुल ऊपर की तरफ़ शिफ्ट होकर आगे बढ़ रही है। दोनों में डिस्टेंस क्रिएट हो रहा है जो इंडिकेट करता है कि ऐसे नेटिव छोटी एज से ही काफ़ी ज़्यादा इंडिपेंडेंट होना शुरू हो जाते हैं। तो इंडिपेंडेंट टाइप की पर्सनैलिटी को यह रेखा दर्शा रही है। और मेन चीज़ ये है कि इनकी जो माइंड लाइन है बहुत ही अच्छी है। माइंड लाइन में कोई भी झुकाव नहीं है, बिल्कुल स्ट्रेट माइंड लाइन, जिसकी वजह से मेमोरी शार्प रहेगी और साथ ही साथ प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी के रूप में दर्शा रही है। क्योंकि अगर माइंड लाइन बहुत झुकी हुई हो तो नेटिव काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाता है, इमेजिनेटरी टाइप की पर्सनैलिटी व्यक्ति की बन जाती है। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा ओवर इमेजिनेशंस भी नहीं रहने वाली। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं कि लाइफ लाइन को और जो भी लोअर माउंट्स हैं वो क्या-क्या दर्शा रहे हैं इनके बारे में, उस चीज़ को भी हम यहाँ पर चेक करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो लाइफ लाइन है काफ़ी अच्छी लंबाई में है, थोड़ा सा बाहर की तरफ़ लाइफ लाइन चलती हुई यहाँ से इनकी लाइफ लाइन शुरू हो रही है। आप देख सकते हैं यहाँ से ये बाहर की तरफ़ रुख कर रही है और इस एरिया में आपको एक फ़िश जैसा चिन्ह बनता नज़र आएगा, काउंच जैसा चिन्ह इसको हम कह सकते हैं। यह जो चिन्ह यहाँ पर बन रहा है इसको हम फ़िश, कुछ लोग इसको फ़िश का साइन मानते हैं, कुछ लोग काउंच का साइन मानते हैं। इस तरह का चिन्ह अगर मौजूद हो तो नेटिव अपनी बर्थ प्लेस से काफ़ी दूर जाकर सेटल हो सकता है, इस तरह की संभावनाएँ रहती हैं। यह चिन्ह पॉजिटिव रिज़ल्ट देता है, ऐसा व्यक्ति लाइफ में काफ़ी अच्छा धन भी पाता है। अचानक धन लाभ के चांसेस बढ़ जाते हैं अगर इस तरह का चिन्ह व्यक्ति के हाथ में मौजूद हो, सडन वेल्थ गेन्स जिसको हम कह सकते हैं, और इनहेरिटेड वेल्थ मिलने की संभावनाएँ रहती हैं। घर से दूर किसी दूसरी स्टेट में जाकर या किसी दूसरे कंट्री में जाकर परमानेंट बसने के चांसेस बढ़ जाते हैं इस तरह का चिन्ह हाथ में मौजूद होने पर। और आप देख सकते हैं इनकी लाइफलाइन की लंबाई काफ़ी अच्छी है, 80 के आसपास की एज को इंडिकेट करती है। उसके साथ साथ यहाँ पर आपको मंगल रेखा नज़र आएगी, इवन डबल होती मंगल रेखा यहाँ पर नज़र आएगी। थोड़ा अग्रेशन रहेगा लेकिन प्रॉपर्टी के मामले में यह रेखा काफ़ी अच्छे रिज़ल्ट देती है। ऐसे व्यक्ति अपनी लाइफ में काफ़ी अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में कामयाब रहते हैं। और इनके वीनस माउंट को देखा जाए तो यह जो एरिया है वीनस माउंट का उठा हुआ थोड़ा खर्चीला स्वभाव इनको देगा। कुछ इस तरह की रेखाएँ यहाँ पर होना वरी लाइंस कहलाती हैं, थोड़ी वरीज फैमिली से जुड़ी वरीज इनको परेशान कर सकते हैं, लेकिन ओवरऑल शुक्र माउंट काफ़ी प्रोमिनेंट है, उभरा हुआ है, जिस वजह से हर तरह की सुख सुविधाएँ इनको लाइफ में ज़रूर मिलेंगी। और अगर हम चंद्र माउंट की बात करें तो चंद्र माउंट के ऊपर कुछ आड़ी रेखाएँ थोड़ी एंग्जाइटी को इंडिकेट करती हैं, अदरवाइज़ कोई भी नेगेटिव चिन्ह इनके मून माउंट के ऊपर नज़र नहीं आ रहा।
तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।